Dear students, welcome to Learning Management System of GCU Lahore. Dear students, हमारा आज का जो लेक्चर है वो प्रोटॉन एनएमआर में डिफरेंट Organic Compounds का स्पेक्ट्रा है, उसमें प्रोमिनेंट पीक्स हैं कि किस क्लास में पीक्स किस रेंज में आती हैं। डियर स्टूडेंट्स, हम इससे पहले एनएमआर का बेसिक प्रिंसिपल, उसका एब्जॉर्प्शन प्रोसेस, उसमें Larmor frequency, magnetogyric ratio, alpha और बीटा स्पिन स्टेट्स देख चुके हैं। हम इंस्ट्रूमेंटेशन भी पढ़ चुके हैं, केमिकल शिफ्ट, केमिकल शिफ्ट को जो फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं वो भी देखे, एन प्लस वन रूल पढ़ा, पास्कल ट्राई एंगल पढ़ी है। फिर हमने देखा था कि डिफरेंट पीक्स की जो इंटेंसिटी है डिफरेंट क्यों होती है, उसके पीछे लॉजिक क्या है। हमने कपलिंग कांस्टेंट डिस्कस कर लिया है। अब हम आस्ता आस्ता स्ट्रक्चर डिटरमिन करने के करीब हो रहे हैं। अब हम डिफरेंट क्लासेस में देखेंगे कि जो प्रोटॉन है उनकी केमिकल शिफ्ट की वैल्यू कहाँ कहाँ आ रही है, और फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम किसी भी अननोन कंपाउंड का जो स्पेक्ट्रा है वो डिटरमिन करेंगे। तो सबसे पहले हम alkenes को देखते हैं। alkenes में तीन तरह के प्रोटॉन होते हैं, एक सी एच थ्री वाले मिथाइल ग्रुप, दूसरा सी एच टू वाले और थर्ड सी एच वाले। सी एच थ्री कहते हैं मिथाइल ग्रुप को, सी एच टू कहते हैं मिथाइलीन और सी एच कहते हैं मिथाइन को। ये जो सी एच थ्री ग्रुप है इसकी रेंज पॉइंट सेवन से वन पॉइंट थ्री है। इसके प्रोटॉन ज़्यादा शील्डेड होते हैं। लेकिन जो सी एच टू है इसमें चूंकि दो कार्बन लग जाते हैं, कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से थोड़ी ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से ये इनको थोड़ा सा डी शील्ड करके वन पॉइंट फोर तक ले जाता है। और मिथाइन में कार्बन तीन हो जाते हैं, वो इसको थोड़ा सा और डी शील्ड कर देते हैं कार्बन अपनी ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से, तो वैल्यू वन पॉइंट सेवन तक चली जाती है। तो मिथाइल ज़्यादा शील्डेड हैं और मिथाइन कम शील्डेड हैं। alkenes में जो रेंज आएगी प्रोटॉन्स की वो पॉइंट सेवन से शुरू होकर वन पॉइंट सेवन पीपीएम तक होगी। ये रेंज है alkenes में पॉइंट सेवन से वन पॉइंट सेवन पीपीएम। अगर हम इनमें कपलिंग चेक करें तो इनमें जो प्रोमिनेंट कपलिंग है वो जे थ्री है। इसका मतलब है थ्री बॉन्ड कपलिंग हो रही है। ये हाइड्रोजन इस हाइड्रोजन से कपल कर रहा है तो ये थ्री बॉन्ड कपलिंग है, और इसमें जो कपलिंग कांस्टेंट है वो सेवन टू एट हर्ट्स आएगा।
अब अगर हम एक स्पेक्ट्रा देख लें अल्केन का, तो ये हमारे पास ब्यूटेन है। ब्यूटेन में यहाँ प्लेन ऑफ सिमेट्री है, इसका मतलब है इसकी लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों इक्वल हैं, सेम है। अगर सेम है तो लेफ्ट और राइट वाले प्रोटॉन भी सेम होंगे, जैसे ये मिथाइल और ये मिथाइल सेम है। अब मिथाइल के नेबरिंग में दो प्रोटॉन है, अगर नेबरिंग में दो आए तो ट्रिपलेट आती है, तो ये मिथाइल ग्रुप की ट्रिपलेट है ऑलमोस्ट पॉइंट सेवन पॉइंट एट पे। फिर ये हमारे पास मिथाइन आ जाते हैं, ये थोड़े से ज़्यादा डीशील्डेड होते हैं क्योंकि प्रोटॉन दो कार्बन, दोनों तरफ कार्बन है इस कार्बन के जिसके प्रोटॉन को हम स्टडी कर रहे हैं। तो अगर आप इस सी एच टू ग्रुप को देखें तो ये जो हमारे पास सी एच टू ग्रुप है, ये वाला और ये वाला दोनों सिमिलर हैं, तो सी एच टू के नेबरिंग में हमारे पास कितने प्रोटॉन है, तीन। सी एच टू के नेबरिंग में तीन है, जिसके नेबरिंग में तीन होते हैं वो क्वार्टेट शो करता है, यानी उसमें चार पीक्स आती हैं, तो ये हमारे पास क्वार्टेट आ जाएगी। ये ट्रिपलेट से थोड़ी सी डी शील्डेड है क्योंकि क्वार्टेट वाले जो प्रोटॉन हैं वो दो उस कार्बन से अटैच हैं जो दो कार्बन से अटैच है। अब डियर स्टूडेंट्स, जब हमारे पास alkenes थोड़ी बड़ी हो जाती हैं या साइक्लिक alkenes हैं जिनमें कार्बन ज़्यादा होते हैं, जैसा कि देखें ये हमारे पास ऑक्टेन है, तो इसमें फिर जो Proton NMR होता है उसको रिजॉल्व करना मुश्किल होता है। तो इसमें फिर दो तरह की पीक्स आती हैं, एक सी एच थ्री की वजह से और दूसरी सी एच टू की वजह से। ये बड़ी टाल पीक्स होती हैं। अब जितने भी सी एच टू ग्रुप होंगे सारे एक ही जगह पे आ जाएंगे, जैसा कि देखें सिक्स प्रोटॉन है, ये हमारे पास सी एच टू सिक्स है, तो ये सारे के सारे प्रोटॉन यहाँ पर एक ही पीक के अंदर आ जाएंगे और जो मिथाइल ग्रुप वाले हैं दोनों मिथाइल एक ही जगह पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर इसकी इंटेंसिटी इसके मुकाबले में डबल है, यानी अगर ये तीन प्रोटॉन है तो ये छह प्रोटॉन है। यहाँ भी देख लें मिथाइल ग्रुप वाले प्रोटॉन कितने हैं, सिक्स हैं, C I three C I three, तो ये ट्वेल्व हैं, यानी इंटेंसिटी डबल है। जितनी इन प्रोटॉन की इंटेंसिटी है उतनी इसकी डबल है। इसका मतलब है कि जो इसमें हाइड्रो मिथाइल ग्रुप वाले हाइड्रोजन हैं, मिथाइन ग्रुप वाले हाइड्रोजन उससे डबल हैं। तो जो लॉन्ग alkenes हैं, लॉन्ग चेन alkenes हैं जिनमें कार्बन या C H two group, C I three group ज़्यादा हैं, तो वो क्या करते हैं, उनमें जो सी I three group होते हैं वो सारे एक ही जगह पे अपीयर होते हैं और सी एच टू ग्रुप एक ही जगह पे अपीयर होते हैं, रेजोल्यूशन मुश्किल होती है। तो हम इंटेंसिटी से चेक कर लेते हैं कि सी एच टू ग्रुप कितने हैं और सी एच थ्री ग्रुप कितने हैं। नेक्स्ट क्लास है हमारे पास alkenes. Alkenes में हमारे पास कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड वाले के साथ जो हाइड्रोजन लगा है इसको कहते हैं vinyl group hydrogen, vinylic hydrogen.
और ये अलिलिक हाइड्रोजन है, एलाइल हाइड्रोजन है। ये वाले नीचे वाले सी डबल बॉन्ड सी वाले कार्बन से डायरेक्ट नहीं है बल्कि उसके साथ वाले कार्बन पर है। तो हमारे पास दो तरह के प्रोटॉन alkenes में ज्यादा प्रोमिनेंट हैं, एक विनाइल वाले और दूसरे हमारे पास एलाइल वाले। जो विनाइल वाले हैं वो ज्यादा डीशील्डेड हैं ड्यू टू मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी। ये वाला इफेक्ट हमने स्टडी कर लिया था। मैग्नेटिक जो अनिसोट्रोपी है वो प्रोटॉन्स को डीशील्ड कर देती है और डीशील्डेड की वजह से वो PMS से अवे चले जाते हैं, लेफ्ट साइड की तरफ चले जाते हैं, डाउन फील्ड चले जाते हैं। तो ये प्रोटॉन जो डायरेक्ट डबल बॉन्ड वाले कार्बन से अटैच है वहां पर जो मैग्नेटिक मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी है उसका इफेक्ट ज्यादा होगा, ये ज्यादा डीशील्डेड होगा, यानी 4.5 से 6.5 तक चले जाएगा। लेकिन जो अलीलिक है अगरचे वो भी डीशील्डेड है लेकिन उस पर मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी का इफेक्ट कम होता है क्योंकि वो डबल बॉन्ड वाले कार्बन से अटैच नहीं होते। रिजल्ट क्या निकलेगा, हो गए तो ये भी थोड़े से डीशील्डेड लेकिन उतने डीशील्डेड नहीं होंगे जितने विनाइल ग्रुप वाले हैं। तो vinyl hydrogen are more deshielded than allyl hydrogen because vinyl hydrogen experience more magnetic anisotropic effect. अब अगर हम इनका कपलिंग कांस्टेंट देखें तो जो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड वाले हाइड्रोजन है, ये थ्री बॉन्ड कपलिंग है, one two three, three bond coupling जो है उसका कांस्टेंट हमारे पास 11 टू 18 आएगा अगर वो ट्रांस लगे होंगे, और अगर सिस लगे होंगे तो six to six to fifteen hertz आएगा। जो सिस वाले प्रोटॉन है उनका कपलिंग कांस्टेंट 6 टू 15 और जो ट्रांस वाले हैं उनका 11 टू 18 हर्ट्स आएगा। अब वो प्रोटॉन जो एक ही कार्बन पे लगे हुए हैं इसको हम कहेंगे J two coupling, two bond coupling है, ये एक ही कार्बन पे लगे हुए हैं, ये बहुत कम होती है, उतनी प्रोमिनेंट नहीं है जितनी हमारे पास जे थ्री कपलिंग है, तो इसका कपलिंग कांस्टेंट 0 टू 3 है। अगरचे alkenes में ये पीक्स शो करेगी क्योंकि दोनों तरह के प्रोटॉन एक जगह एक जैसा एनवायरनमेंट बहुत कम एक्सपीरियंस करते हैं, इनमें डिफरेंट एनवायरनमेंट ही होता है अक्सर जब कार्बन कार्बन डबल वाले डबल बॉन्ड वाले हाइड्रोजन है। इसके साथ साथ जे फोर कपलिंग भी होती है। अगर आप इन हाइड्रोजन को देखें वन टू थ्री और फोर, ये जे फोर कपलिंग है, चार बॉन्ड तक कपलिंग भी इनमें मौजूद होती है। तो alkenes में हमारे पास जे टू, जे थ्री और जे फोर तक कपलिंग जो है वो अपीयर होती है। अब यहाँ से एक और बात भी हमें क्लियर हो जाएगी कि अगर हमने सिस और ट्रांस आइसोमर में cis two butene trans two butene इन दोनों में फर्क करना हो तो हम कपलिंग कांस्टेंट से चेक कर सकते हैं। कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू डिफरेंट होती है जिसकी वजह से हम दोनों में डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। ट्रांस में कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यू ज़्यादा है और सिस में इसकी वैल्यू कम होती है। एक हमारे पास स्पेक्ट्रा है अल्कीन का, ये हमारे पास टू मिथाइल, टू पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है और वन पेंटीन है।
अब इसमें देखें पांच तरह के प्रोटॉन है, ए, बी और ये सी, डी और ई। आप सबसे पहले ए वाले प्रोटॉन देखें, जो ए वाले प्रोटॉन है उनके नेबरिंग में दो हैं, जिसके नेबरिंग में दो प्रोटॉन होते हैं वो ट्रिपलेट शो करता है। अब चूंकि ये अल्केन की तरह का सिस्टम है, सैचुरेटेड है, तो ये वन से कम वैल्यू, ये देखें ये हमारे पास आ जाएगी वन से कम वैल्यू, ये ए वाले प्रोटॉन की ट्रिपलेट आ गई क्योंकि नेबरिंग में दो प्रोटॉन है। ये इंटीग्रेशन भी दी हुई है 2.97, ऑलमोस्ट थ्री प्रोटॉन है। अब जो बी वाले प्रोटॉन है वो चूंकि सेकेंडरी कार्बन के साथ अटैच हैं तो वो सी आई थ्री से थोड़ा सा ज़्यादा डीशील्डेड होते हैं। तो इनके नेबरिंग में चेक कर लें, बी वाले जो है तीन एक तरफ हैं, दो एक तरफ, पांच। अगर नेबरिंग में पांच प्रोटॉन हूं तो इसका मतलब है सेक्सटेट आती है, तो ये हमारे पास सेक्सटेट आ जाएगी, छह पीक्स आ जाएंगी। नेक्स्ट हम देखते हैं सी वाले जो प्रोटॉन है, सी वाले प्रोटॉन चूंकि उनके नेबरिंग वाले कार्बन पे कोई प्रोटॉन नहीं है तो वो सिंगलेट शो करते हैं, ये सी वाले प्रोटॉन की सिंगलेट है। अब आगे हमारे पास कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड के साथ जो प्रोटॉन अटैच हैं ई वाले, अब ये मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी की वजह से बहुत ज़्यादा डीशील्डेड होते हैं, तो ये बहुत अवे जाते हैं। यहाँ देखें ये 4.5 टू 5 के दरमियान आ रहे हैं ड्यू टू मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी, ये डबल बॉन्ड वाले प्रोटॉन क्योंकि ये मैग्नेटिक अनिसोट्रोपिक इफेक्ट की वजह से डीशील्डेड हो जाते हैं। अब हमारे पास ये डी वाले प्रोटॉन बच गए हैं, जो डी वाले प्रोटॉन हैं उनके नेबरिंग में वाले कार्बन इस तरफ राइट साइड पे तो कोई नहीं है, लेकिन लेफ्ट वाले पे दो है, तो इसका मतलब है जिसके नेबरिंग में दो प्रोटॉन होते हैं वो ट्रिपलेट शो करता है, तो यहाँ पर ट्रिपलेट भी अपीयर होगी। अब ये जो दोनों प्रोटॉन है क्योंकि डिफरेंट एनवायरनमेंट एक्सपीरियंस कर रहे हैं तो इस वजह से ये स्प्लिटिंग शो हो रही है, सिंगलेट यहाँ पर अपीयर नहीं हो रही है क्योंकि इन दोनों प्रोटॉन का एनवायरनमेंट डिफरेंट है, क्योंकि एक प्रोटॉन अगर एक तरफ मिथाइल को देख रहा है तो दूसरी तरफ प्रोपाइल को देख रहा है। नेक्स्ट है alkynes. Alkynes में जो हमारे पास ट्रिपल बॉन्ड के साथ कार्बन के साथ ट्रिपल बॉन्ड वाले कार्बन के साथ हाइड्रोजन अटैच है तो 1.7 से 2.7 है। ये डबल बॉन्ड वाला डी शील्डेड नहीं होता, ये भी मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी की वजह से है, लेकिन ये मैग्नेटिक अनिसोट्रोपिक इफेक्ट में आते नहीं है। ये वाला प्रोटॉन जो है उस कोन के अंदर आ जाता है, जब ये कोन के अंदर आ जाएगा, उस इफेक्ट के अंदर आ जाएगा तो हाईली ये शील्डेड हो जाएगा, हाईली शील्डेड हो जाएगा। तो ये देखें 1.7 से 2.7 की तरफ आएगा। हालांकि अगर आप alkenes को देखें डबल बॉन्ड वाले जो हैं वो 6.5 तक जा रहे हैं। ये हमारे पास डायरेक्ट जो अल्काइन ट्रिपल बॉन्ड के साथ अटैच है। अब है जो ट्रिपल बॉन्ड के साथ वाले कार्बन पर अटैच है तो 1.6 और 2.6, उसमें भी वो भी शील्डेड एरिया में ही आएगा। ये वाला जो है, क्यों? क्योंकि ये वाले जो प्रोटॉन है ये तो कोन शेप्ड एरिया जो मैग्नेटिक एनिसोट्रोपिक इफेक्ट है उसके जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है उसके अंदर वाली साइड पे आ जाएंगे, जिसकी वजह से शील्डेड हो जाएंगे।
अब इनमें जे फोर कपलिंग भी प्रोमिनेंट होती है। देखें जरा वन टू थ्री और फोर। जे फोर कपलिंग जिसका coupling constant two to three hertz है, जे फोर कपलिंग को आप अलिलिक कपलिंग भी कह सकते हैं यहाँ पर, लेकिन ये स्मॉल कपलिंग होती है, प्रोमिनेंट कपलिंग यहाँ पर भी जे थ्री होगी। एक स्पेक्ट्रम देखें अल्काइन का, ये हमारे पास अल्काइन है, तो इसमें देखें ए बी सी और डी चार तरह के प्रोटॉन हैं। सबसे पहले ए वाले प्रोटॉन देखें, जो ए वाले प्रोटॉन है उनके नेबरिंग में दो हैं। अगर उनके नेबरिंग में दो हैं, जिसके नेबरिंग में दो होते हैं उसकी ट्रिपलेट आती है, तो ए वाले प्रोटॉन ट्रिपलेट शो करेंगे। और ये चूंकि सैचुरेटेड कार्बन है, दोनों ही सैचुरेटेड बिहेवियर शो कर रहे हैं, तो ये शील्डेड एरिया में देखे चले जाएगा, ऑलमोस्ट पॉइंट नाइन एट के करीब वैल्यू आ रही है। अब अगर आप बी वाले प्रोटॉन देखें तो बी वाले प्रोटॉन के दोनों तरफ प्रोटॉन है, बी वाले प्रोटॉन के एक तरफ दो हैं, दूसरी तरफ तीन है, यानी पांच हैं। जिसके नेबरिंग में पांच प्रोटॉन आएंगे उसकी सेक्सटेट आ जाएगी, तो ये यहाँ पर सेक्सटेट आ गई है दो प्रोटॉन की। नेक्स्ट हमारे पास सी वाले प्रोटॉन है। ये जो सी वाला प्रोटॉन है बाहर तो इसको सिंगलेट शो करनी चाहिए, लेकिन ये वन टू थ्री और फोर जे फोर कपलिंग शो करता है डी वाले प्रोटॉन्स के साथ, जिसकी वजह से यहाँ डबलेट्स अपीयर हो जाती हैं। ये वाला इसकी ट्रिपलेट अपीयर हो जाएगी। आ, किसकी? सिंगल जो प्रोटॉन है हमारे पास सी वाला, एक प्रोटॉन ये वाला है और एक ये वाला है, तो इनके साथ ये जे फोर कपलिंग शो कर देगा, और जे फोर कपलिंग की वजह से ये एक प्रोटॉन है, इसके नेबरिंग में ये दो आ गए। अगर इसके नेबरिंग में दो आ गए हैं तो इसका मतलब है ट्रिपलेट बनेगी। तो सी वाला जो प्रोटॉन है ये ट्रिपलेट शो कर रहा है। क्यों ट्रिपलेट शो कर रहा है? क्योंकि ये जे फोर कपलिंग शो कर रहा है। अब नेक्स्ट लास्ट में हमारे पास जो डी वाले प्रोटॉन है, ये वाले दोनों डी वाले प्रोटॉन जो हैं ये हमारे पास तीन डबलेट शो कर रहे हैं, यानी ये ट्रिपलेट ऑफ डबलेट्स है। होता क्या है, ये जो दो प्रोटॉन है हमारे पास, इनकी नेबरिंग में ये दो हैं, तो इसका मतलब है इन प्रोटॉन के नेबरिंग में दो हैं तो उनको ट्रिपलेट शो करनी चाहिए। अब लेकिन दूसरा इफेक्ट क्या होता है कि ये जे फोर कपलिंग भी शो कर रहे होते हैं सी के साथ, जिसकी वजह से जो वो जो ट्रिपलेट्स आती हैं वो स्प्लिट होकर डबलेट में चेंज हो जाती हैं। ये प्रोटॉन डबलेट, क्योंकि ये इसके साथ डबलेट शो करेगा, तो डबलेट शो होने की वजह से यहाँ पर तीन डबलेट्स आ जाएंगी, तो ये आ जाएगी ट्रिपलेट ऑफ डबलेट्स। तो इनमें जो alkynes हैं इनमें जे फोर कपलिंग भी प्रोमिनेंट होगी, उसको एलिलिक कपलिंग कह रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास aromatic compounds हैं। aromatic compounds में दो तरह के प्रोटॉन ज्यादा प्रोमिनेंट होते हैं। एक एक वो प्रोटॉन है जो एरोमेटिक सिस्टम में आ रहे हैं, जो बेंजीन रिंग पर डायरेक्ट अटैच होते हैं, वो 6.5 से 8 की रेंज में आते हैं। ये मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी की वजह से है, जो रिंग करंट प्रोड्यूस होता है, जो पाई बॉन्ड रिवॉल्व कर रहे हैं डीलोकलाइज्ड है, उनकी वजह से रिंग करंट प्रोड्यूस होता है, और वो रिंग करंट की वजह से जो साथ ये डी शील्ड हो जाते हैं, साथ साथ मैग्नेटिक एनिसोट्रोपिक इफेक्ट भी शो कर रहे होते हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा डी शील्डेड प्रोटॉन है, 6.5 से 8।
दूसरे हाइड्रोजन है बेंजिलिक, जो बेंजीन रिंग के साथ अटैच होते हैं, तो ये भी देखें थोड़ा सा डी शील्डेड एरिया में आ रहे हैं 2.7 तक। क्यों? क्योंकि ये जो रिंग करंट है, मैग्नेटिक एनिसोट्रोपी है, वो बेंजिलिक हाइड्रोजन को भी इफेक्ट कर रही होती है, अगरचे उतना इफेक्ट नहीं करती जितना ये फिनाइल वाले हाइड्रोजन बेंजीन वाले हाइड्रोजन को करती है। तो ये भी 2.3 टू 2.7। अब बेंजीन जब मोनो सब्सटीट्यूटेड होता है तो एक और जब ग्रुप लगता है तो तीन पॉसिबिलिटी होती है, ऑर्थो, मेटा और पैरा। ऑर्थो, मेटा और पैरा कंपोनेंट्स को कैसे पहचानेंगे हम? उनके कपलिंग कांस्टेंट से। ऑर्थो में ज्यादा कपलिंग कांस्टेंट होता है क्योंकि करीब करीब होते हैं, उनके कपल करने के चांस ज्यादा होते हैं, तो सेवन टू टेन है। मेटा में एक कार्बन छोड़कर होता है तो कपलिंग का चांस कम हो जाता है, अगरचे जे फोर कपलिंग हो सकती है टू टू थ्री हर्ट्स। और जो जे पैरा, ये जे फाइव है, जो पैरा वाला प्रोटॉन है वो जे फाइव कपलिंग शो करेगा जो कि कम है, जिसकी वजह से जीरो टू वन। ज्यादा प्रोमिनेंट जो कपलिंग है वो जे थ्री है, वो सेवन टू टेन तक हर्ट्स तक उसका कपलिंग कांस्टेंट आता है। तो चूंकि तीनों में कपलिंग कांस्टेंट डिफरेंट है तो इसका मतलब है हम ऑर्थो, मेटा और पैरा ग्रुप्स को भी आइडेंटिफाई कर लेंगे। अगर हम स्पेक्ट्रम देख लें तो यहाँ पर देखें ये हमारे पास बेंजीन रिंग है, ऊपर C H two C L और इधर सी एच थ्री है। इसका मतलब है ऊपर और नीचे वाला ग्रुप डिफरेंट है। अगर ऊपर और नीचे वाला ग्रुप डिफरेंट है तो उसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं हो सकती। अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं हो सकती तो ये बेंजीन के चारों हाइड्रोजन ऊपर और नीचे वाले सेम नहीं हो सकते। सबसे पहले तो आप सी एच टू बी वाले प्रोटॉन को देख लें, क्योंकि क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है और साथ साथ ये मैग्नेटिक मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी भी होती है यहाँ पर पाई इलेक्ट्रॉन की वजह से, तो ये प्रोटॉन डी शील्डेड एरिया में चले जाता है 4.5। दो इफेक्ट एक्सपीरियंस कर रहा है, मैग्नेटिक अनिसोट्रोपिक अगरचे वो थोड़ा है, लेकिन क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ये काफी डी शील्डेड एरिया में आ गया। अगर आप सी I three वाले प्रोटॉन देखें तो सी I three पर प्रो वाले प्रोटॉन जो है आमतौर पर ये पॉइंट नाइन वन तक आते हैं, लेकिन चूंकि ये बेंजिलिक वाले हैं, ये बेंजीन रिंग के साथ डायरेक्ट अटैच जो कार्बन है उस पर है, बेंजिलिक है, तो ये मैग्नेटिक मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी की वजह से देखें यहाँ हमारे पास ये 1.5 1.6 के करीब आ गए हैं। अब हमारे पास ये वाले प्रोटॉन बच गए हैं डी वाले। ये जो डी वाला प्रोटॉन है उसके नेबरिंग में भी एक प्रोटॉन है, ये one two three J three coupling show करके डबलेट शो करेगा। डी वाला सी वाले के साथ कपल करके डबलेट और सी वाला डी वाले के साथ कपल करके डबलेट। डी और सी आपस में कपल करेंगे तो इसमें डबलेट, दो डबलेट्स आ जाएंगी। एक डबलेट डी की वजह से होगी, ये और ये सेम है, सी के साथ कपल करके डबलेट, सी दोनों सेम है, डी के साथ कपल करके डबलेट, तो डबलेट ही इसकी आएगी सी की और डबलेट ही इसमें डी की आएगी। इस तरह इसमें चार तरह की पीक्स आ जाएगी। एरोमेटिक कंपाउंड का स्पेक्ट्रा था।
नेक्स्ट है हमारे पास अल्काइल हैलाइड। अल्काइल हैलाइड में हेलो ग्रुप होते हैं। जितनी हैलोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी उतना ही वो इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच के रखेगा, जिसकी वजह से डी शील्डिंग ज्यादा हो जाएगी। तो सबसे ज्यादा डी शील्डेड प्रोटॉन फ्लोरीन वाले होते हैं 4.2 टू 4.8, और सबसे कम जो होते हैं वो आयोडीन वाले। तो रेंज क्या बनेगी, 2 से शुरू करके 4.8 तक, यानी वो प्रोटॉन जो ऐसे कार्बन के साथ अटैच हैं जिसके साथ हैलोजन भी अटैच है, तो उनकी रेंज 2 से 4.8 तक आएगी। और ये जो फ्लोरीन है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है तो ये ज़्यादा डी शील्ड करेगा प्रोटॉन को और ये ऑलमोस्ट 5 के करीब करीब ले जाएगा। अगर हम कपलिंग कांस्टेंट चेक करें तो J2 यहाँ पर 50 हर्ट्ज आ रहा है। एक्चुअली J2 coupling constant है वो हाइड्रोजन और फ्लोरीन का आपस में है। जो फ्लोरीन है, फ्लोरीन की स्पिन भी वन बाई टू होती है, ये हाइड्रोजन के साथ कपल कर जाता है। जब हाइड्रोजन और फ्लोरीन कपल करते हैं तो 50 हर्ट्ज, इसको J2 coupling कहेंगे क्योंकि एक ही कार्बन पे अटैच है, तो 50 हर्ट्ज आ रही है। अगर आप J3 coupling check करेंगे, यानी हाइड्रोजन और फ्लोरीन कपल तो कर रहे हैं लेकिन J3 है, तो J3 coupling कम होगी, वो 20 हर्ट्ज हो जाएगी। प्रोटॉन जितना करीब होते हैं उनमें कपलिंग के चांस उतने ही ज़्यादा होते हैं। तो ये जो दोनों शो किए हुए हैं, ये कपलिंग कांस्टेंट की वैल्यूज दो दी हुई हैं, ये एक्चुअली फ्लोरीन हाइड्रोजन के साथ कपल कर रहे हैं, क्योंकि फ्लोरीन जो है वो भी एनएमआर एक्टिव है, उसकी स्पिन भी हाइड्रोजन की तरह वन बाय टू ही है, तो सेम स्पिन होने की वजह से ये कपल कर जाते हैं। इसका एक स्पेक्ट्रम भी देख लें अल्काइल हैलाइड का। अल्काइल हैलाइड में देखें यहाँ चार तरह के सिग्नल हैं। ए ए वाला जो प्रोटॉन है उसके नेबरिंग में दो हैं, तो इसका मतलब है इसकी ट्रिपलेट आएगी और ये शील्डेड एरिया में आएगी क्योंकि ये हैलोजन से दूर है, तो ये पॉइंट नाइन के करीब आ गई। अब बी वाला जो प्रोटॉन है उसके नेबरिंग में सी वाले और ए वाले हैं, ए थ्री है और सी टू है, तीन और दो पाँच का मतलब है छह प्रोटॉन है। नेबरिंग में अगर पांच होंगे तो सेक्सटेट आएगी, तो बी की देखें सेक्सटेट आ रही है। अगर आप सी को देखें तो सी के दोनों तरफ दो दो प्रोटॉन है, तो सी की हमारे पास दोनों तरफ दो दो का मतलब है चार, चार का मतलब है पांच पेंटेट या इसको क्विंटेट कहते हैं, तो ये फाइव पीक्स आ जाएंगी। और ये वाला जो सी एच टू है ये काफी डी शील्डेड होगा, क्यों? ये क्लोरीन के साथ अटैच है, क्लोरीन इसको डी शील्ड कर देगा। और इसके नेबरिंग में देखें ये जो चौथा कार्बन है उसके नेबरिंग में सी एच टू दो प्रोटॉन है, तो जिसके नेबरिंग में दो प्रोटॉन होते हैं उसकी ट्रिपलेट आती है, तो ये ट्रिपलेट आ जाएगी दो प्रोटॉन की थ्री पॉइंट फाइव पे। तो हेलोजन वाले जो प्रोटॉन होगा हेलोजन वाले कार्बन के साथ वो काफी ज्यादा डी शील्डेड एरिया में चले जाएगा। अल्कोहल्स, अल्कोहल्स में जो प्रोमिनेंट पीक्स होती हैं, एक तो होती है वो OH वाली पीक, जो अल्कोहलिक ग्रुप है वो पॉइंट फाइव से फाइव पीपीएम के दरमियान आती है। ये डिपेंड कर रहा होता है कि टेम्परेचर कितना है, कंसंट्रेशन कितनी है, सॉल्वेंट कितना डाला है, कंसंट्रेशन कितनी है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कितनी हो रही है, तो इस पीक को काफ़ी फैक्टर्स इफेक्ट कर रहे होते हैं।
अगर हम सी एच ओ एच ये वाला प्रोटॉन देखें जो सी एच के साथ लगा हुआ है, तो ये जे थ्री कपलिंग है, ये थ्री पॉइंट टू से थ्री पॉइंट एट, ये थ्री पॉइंट एट तक क्यों चले गया है? क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा और इस कार्बन वाले प्रोटॉन को डी शील्ड कर देगा। यहाँ पर जो कपलिंग है ऑक्सीजन वाले और हाइड्रोजन वाले प्रोटॉन के दरमियान होनी तो जी थ्री जे थ्री कपलिंग चाहिए, लेकिन आमतौर पर ये कपलिंग नहीं होती। अगर ये कपलिंग हो जाए तो फिर ये फाइव हर्ट्ज इसका कपलिंग कांस्टेंट आएगा। एक्चुअली इसमें कपलिंग होती क्यों नहीं? ये जो OH वाला प्रोटॉन है ये कपल क्यों नहीं करता है? ये इसलिए नहीं करता कि ये एक्सचेंजेबल प्रोटॉन होता है। अगर हम इसमें एसिड डाल दें, वाटर डाल दें, स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड डाल दें, तो ये एक्सचेंज होना शुरू हो जाता है। ये वाला एसिड वाला जो प्रोटॉन एच ए, ये सॉल्वेंट भी हो सकता है, वाटर भी हो सकता है, इसका प्रोटॉन ऑक्सीजन के साथ चले जाता है और ऑक्सीजन वाला प्रोटॉन ए के पास चले जाता है। तो ये चूंकि एक्सचेंज हो रहे होते हैं तो इनका एक्सचेंज बड़ा रैपिड होता है, जिसकी वजह से इनकी आपस में कपलिंग पॉसिबल नहीं होती है। यहाँ पर देखें, अगर आप हाइड्रोजन जो है ये इसको चेक करना चाहते हैं कि अल्कोहलिक ग्रुप मौजूद है या नहीं, तो आप ड्यूट्रियम वाला वाटर डालें D two O. D two O जब इसमें ऐड करेंगे, थोड़ा सा स्टिर करेंगे, शेक करेंगे इसको, तो रिजल्ट क्या निकलेगा, ये एक्सचेंज हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा ड्यूट्रियम और यहाँ हमारे पास जो H है वो डी टू ओ के पास चले जाएगा। ड्यूट्रियम एक्सचेंज हो गया, अब यहाँ पर OH वाला सिग्नल गायब हो जाएगा। जो OH वाला सिग्नल होता है, NH वाला सिग्नल होता है, ये थोड़े से ब्रॉड भी हो सकते हैं और इनके ब्रॉड होने की वजह भी ये इनकी एक्सचेंज होता है। जितना प्रोटॉन का एक्सचेंज रैपिड होता जाएगा, उस रैपिड एक्सचेंज की वजह से उसकी पीक उतनी ही वीक होती जाएगी और पीक ब्रॉड होके अल्टीमेटली जो हमारा एक्सेस होता है केमिकल शिफ्ट वाला, उस एक्सेस के साथ ही लग जाती है और हमें पता ही नहीं चलता। तो ये इसके सिर्फ एक्सचेंज की वजह से है। अब अगर हम टेम्परेचर ज़्यादा कर दें, टेम्परेचर ज़्यादा करने से बॉन्ड्स की वाइब्रेशन ज़्यादा और एक्सचेंज होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसका मतलब है टेम्परेचर जितना ज़्यादा करेंगे, इस प्रोटॉन का कार्बन वाले प्रोटॉन के साथ, ये OH वाले प्रोटॉन का कार्बन वाले प्रोटॉन के साथ कपल होना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। हाई टेम्परेचर पर कपलिंग इतनी ईजी नहीं होती। इसी तरह अगर वाटर आप एज सॉल्वेंट डाल देंगे जिसके पास पोलर है, जो हमारे पास पोलर कंपाउंड है और उसमें हाइड्रोजन भी एसिडिक है, तो रिजल्ट क्या निकलेगा, फिर भी ये एक्सचेंज होता रहेगा और कपल करने के चांस कार्बन वाले हाइड्रोजन से कम हो जाएंगे। इसमें अगर एसिड में स्मॉल अमाउंट में डाल देंगे तो एसिड भी एक्सचेंज शो करेगा। तो यहाँ पर जब भी एक्सचेंज होगा, जब तक एक्सचेंज होता रहेगा कपलिंग का चांस नहीं है। हाँ, अगर ये प्योर हमारे पास है, कोई भी अल्कोहल प्योर है, उसमें ना तो कोई स्मॉल अमाउंट ऑफ एसिड है, टेम्परेचर भी कम है और आपने वाटर जैसा कोई पोलर सॉल्वेंट भी नहीं डाला हुआ, तो फिर ये OH वाला प्रोटॉन जो ऑक्सीजन पर प्रोटॉन है ये कार्बन के साथ कपल कर जाता है। आम हालात में ये कपलिंग नहीं होती है और ये कपलिंग ना होने की वजह से इसका सिग्नल जो है वो बड़ा फेंट आता है, स्मॉल सिग्नल, और अक्सर ब्रॉड हो जाता है। और बाद दफ़ा अगर ज़्यादा डिल्यूशन हो जाए तो ये इतना एक्सचेंज हो जाता है, रैपिड हो जाता है कि ये अपीयर ही नहीं होता है।
ये अगर आप एक स्पेक्ट्रा देख लें तो ये हमारे पास ये अल्कोहल है एक, इसमें हमारे पास सबसे पहले तो देखें C I three C H three, इनका सिग्नल देखें। जो सी आई थ्री वाले प्रोटॉन है उनके नेबरिंग में एक ही प्रोटॉन है, ये सी एच वाला। अगर नेबरिंग में एक प्रोटॉन हो तो डबलेट आती है, और ये डबलेट भी शील्डेड एरिया में आएगी क्योंकि ये सैचुरेटेड सिस्टम है सारा। तो ये देखें ये वन से बिलो पॉइंट सेवन के करीब आ रही है ये वाली पीक डबलेट। अब ये जो प्रोटॉन है जो जे ये वाला एक एच वाला, तो उसके नेबरिंग में चेक करें जरा, C I three C I three six proton तो ये हैं और फिर दो प्रोटॉन इस साइड वाले भी हैं, तो उसके नेबरिंग में ऑलमोस्ट एट प्रोटॉन है, जिसकी वजह से ये मल्टीप्लेट शो करता है, ये वाले मल्टीप्लेट शो कर देगा। आप इसके साथ साथ ये सी एच टू वाला देखें, इस सी एच टू वाले प्रोटॉन जो है उसके नेबरिंग में एक ही प्रोटॉन है, ये वाला जो सी एच टू ग्रुप है उसके नेबरिंग में ये एक ही प्रोटॉन है, तो ये डी वाला प्रोटॉन भी यहाँ पर स्प्लिटिंग शो करेगा। अब डी वाले प्रोटॉन को यहाँ पर डबलेट शो करनी चाहिए। अगर ये डी वाला प्रोटॉन अगर देखें तो उसके नेबरिंग में एक ही प्रोटॉन है, इसको डबलेट शो करनी चाहिए, लेकिन एक्चुअली ये सी वाले प्रोटॉन के साथ भी कपल कर रहा है, यानी इसके एक तरफ ये वाला एच है और दूसरी तरफ ओ एच वाला एच है, तो दो एच हैं, यानी सी एच टू के नेबरिंग में दो हाइड्रोजन है, इसका मतलब है जिसके नेबरिंग में दो हैं ट्रिपलेट आती है, क्योंकि यहाँ कपल कर रहा है। कपलिंग कैसे पता चल रहा है कि ये कपल कर रहा है? यहाँ देखिए सी, सी वाले प्रोटॉन को क्या शो करनी चाहिए, सिंगलेट, लेकिन ये ट्रिपलेट शो कर रहा है। ट्रिपलेट शो करने से क्या मुराद है, ये नेबरिंग वाले, ये जो डी वाले दो हाइड्रोजन है उनके साथ कपल कर गया है। क्यों कपल कर गया है? इसका मतलब है ये बिल्कुल प्योर कंपाउंड था जिसका स्पेक्ट्रा लिया है, इसमें हमने कोई सॉल्वेंट भी नहीं डाला, मींस ये वाला प्रोटॉन एक्सचेंज नहीं हो रहा, अगर एक्सचेंज नहीं हो रहा तो ये कपल कर जाएगा साथ वाले कार्बन के जो हाइड्रोजन है उनके साथ। तो ये कपल करके यहाँ पर क्या शो कर रहा है, ट्रिपलेट शो कर रहा है एच वाला। इसी तरह ये सी एच टू भी ट्रिपलेट शो कर रहा है, हालांकि इसके नेबरिंग में ये एक है, लेकिन एक्चुअली ये ऑक्सीजन वाले के साथ भी कपल कर रहा है, तो एक इधर एक इधर, दो प्रोटॉन, दो प्रोटॉन का मतलब है ये शो करेगा हमारे पास ट्रिपलेट। नेक्स्ट हमारे पास ethers हैं। ethers में तो ऑक्सीजन के साथ डायरेक्ट हाइड्रोजन, जो कार्बन होता है उस पर हाइड्रोजन लगे होते हैं, जिसकी वजह से ये 3.2 से 3.8, और ये because of oxygen है क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, तो ये साथ वाले कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींच के उसको डी शील्ड कर देता है और ये प्रोटॉन 3.2 से 3.8 तक चले जाते हैं। जैसा कि हमारे पास ये ईथर का एक स्पेक्ट्रम है, इसमें ये वाली जो सिंगलेट है मिथॉक्सी की, ये बड़ी प्रोमिनेंट है, जो ऑक्सीजन के साथ अटैच है, ये बड़े वाली सिंगलेट है। ये दो पीक्स एक दूसरे के बहुत करीब करीब हैं, ऐसे लग रहा है जैसे एक ही पीक है, लेकिन आप इसकी हाइट से भी चेक कर सकते हैं, जो मिथॉक्सी ग्रुप होता है उसकी बड़ी प्रोमिनेंट सिंगलेट आती है, बड़ी टाल पीक आती है। तो ये सी एच थ्री वाला जो ऑक्सीजन के साथ प्रोटॉन है, डी वाला, ये इसकी सिंगलेट आ जाएगी।
उसके बाद हमारे पास ये वाला सी आई थ्री है, इस सी आई थ्री के नेबरिंग में दो प्रोटॉन है, इसकी ट्रिपलेट आएगी, लेकिन ये चूंकि सैचुरेटेड सिस्टम है, ऑक्सीजन भी करीब नहीं है, तो ये शील्डेड एरिया में चले जाएगा यहाँ पर। अब बी वाले प्रोटॉन के एक तरफ तीन है, एक तरफ दो है, तो इसका मतलब है पांच प्रोटॉन है। पांच प्रोटॉन का मतलब है सेक्सटेट आएगी। तो ये देखें बी वाले प्रोटॉन की सेक्सटेट आ रही है। अगर आप सी वाला देखें तो उसके दोनों तरफ दो दो हैं, दो दो का मतलब है चार, चार का मतलब है ये हमारे पास टोटल पांच पीक्स बनेगी, पेंटेड या इसकी क्विंटेट आ जाएगी यहाँ पर। तो इस तरह से यहाँ पर डिफरेंट पीक्स हमारे पास अपीयर हो जाएंगी। अब रह गया ई वाला प्रोटॉन। अब सी एच थ्री और सी एच टू दोनों ऑक्सीजन के साथ अटैच हैं। सी एच टू वाला ज्यादा डी शील्डेड है, देखें वो डी से भी आगे चले गया मिथाइल वाले से। क्यों? क्योंकि ये सेकेंडरी वाला है, ये मिथाइन है। मिथाइन वाला कार्बन जो होता है उसके साथ जो प्रोटॉन होते हैं वो ज्यादा डी शील्डेड होते हैं एज कंपेयर टू मिथाइल, तो ये ज्यादा डी शील्डेड हो गया ई, ये सबसे आगे चले गया। मिथॉक्सी ग्रुप जो होता है उसकी प्रोमिनेंट टॉल पीक से हम पहचान लेते हैं, ये बड़ी पीक उसकी आइडेंटिफिकेशन होती है ईथर में सी आई थ्री की। अगर ये थ्री पॉइंट टू और इसके दाएं बाएं आ जाए, थ्री और फोर के दरमियान आ जाए तो। अमाइंस, अमाइंस में जो हमारे पास तीन तरह की पीक्स हो सकती हैं। अगर तो वो एलिफेटिक अमाइन है तो एन एच वाली पीक, ये भी पीक इतनी आसानी से आइडेंटिफाई नहीं होती, उसकी वजह ये है कि ये पॉइंट फाइव से फोर तक आती है और ये भी हाइड्रोजन एसिडिक होता है, ये भी एक्सचेंज होता रहता है और एक्सचेंज की वजह से पीक इसकी भी फेंट हो सकती है। इसी तरह नाइट्रोजन के साथ वाले कार्बन पर जो हाइड्रोजन है वो वाला हाइड्रोजन भी जो है वो ये 2.2 और 2.9 पे आएगा। ये भी है नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से थोड़ा सा डी शील्ड हो गया, थ्री तक चले गया है। अब ये जो नाइट्रोजन डायरेक्ट अटैच है रिंग के साथ, यहाँ पर दो तरह के इफेक्ट लग रहे हैं। एक तो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है और दूसरा बेंजीन रिंग पाई इलेक्ट्रॉन की वजह से मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी होती है और वो मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी भी इसको डी शील्ड करके फाइव तक ले जाती है। तो इसमें तीन तरह के अमाइंस में प्रोटॉन हमारे पास आ जाएंगे। अब जो एन एच वाले प्रोटॉन है उनकी ब्रॉड पीक भी आ सकती है, जैसा कि आप इस स्पेक्ट्रम में देखें ये ब्रॉड पीक आ रही है दो प्रोटॉन की। ये ब्रॉड पीक तब आती है जब प्रोटॉन एक्सचेंज कर रहे होते हैं, जब सॉल्वेंट हमारे पास ऐसा ऐड कर देते हैं जिसमें वो प्रोटिक सॉल्वेंट होता है, उसके पास हाइड्रोजन होते हैं, या कोई इम्प्योरिटी आ जाती है जैसे कोई एसिड उसमें स्मॉल अमाउंट में हाइड्रोजन आयन दे रहा होता है। तो ये देखें ब्रॉड पीक आ रही है, जितना एक्सचेंज ज़्यादा होता जाएगा इस पीक की हाइट कम होती जाएगी और ये इतनी ब्रॉड हो जाएगी कि ये इस लाइन के साथ ही लग जाएगी और हमें पता ही नहीं चलेगा यहाँ पर एन एच टू ग्रुप की यानी हाइड्रोजन की पीक है भी या नहीं। फिर हमारे पास मिथाइल वाले प्रोटॉन है, वो तो उनके नेबरिंग में दो हैं, ट्रिपलेट शो करेंगे और ये सैचुरेटेड सिस्टम है तो वन से नीचे ही आएगा। ये जो सी एच टू है बी वाला, उसके एक तरफ दो हैं, एक तरफ तीन है, दो और तीन पाँच, पाँच का मतलब है यहाँ पर छः यानी सेक्सटेट आएगी।
लास्ट में ये दो प्रोटॉन बच गए हैं, ये दो वाले प्रोटॉन के नेबरिंग में बी वाले प्रोटॉन है। अगर नेबरिंग में बी वाले प्रोटॉन है तो इसका मतलब है ये एक के इसके नेबरिंग में दो हैं तो ट्रिपलेट आ जाएगी ये वाली। अब ये वाली ट्रिपलेट काफ़ी डीशील्डेड है, 2.5 से भी ऊपर चली गई है। वजह क्या है? क्योंकि ये वाला कार्बन डायरेक्ट नाइट्रोजन के साथ अटैच है, वो उसको डीशील्ड कर रहा है। यहाँ पर एक अहम प्रोमिनेंट जो बात वो ये है कि ये हाइड्रोजन जो नाइट्रोजन के हाइड्रोजन है NH2 वाले, ये कार्बन के हाइड्रोजन के साथ कपल नहीं कर रहे। कपल ना करने की वजह से यहाँ पर इनकी सिंगलेट अपीयर हो रही है। अगर ये नाइट्रोजन के प्रोटॉन कपल कर रहे होते हैं ना हाइड्रोजन के साथ तो फिर ये ट्रिपलेट शो करते, क्योंकि इनके नेबरिंग में दो प्रोटॉन आ जाते। नेक्स्ट हमारे पास क्लास है नाइट्राइल। नाइट्राइल में CN group है, यहाँ तो हाइड्रोजन है कोई नहीं, लेकिन जो CN के नेबरिंग वाला कार्बन है उसका प्रोटॉन थोड़ा सा डी शील्डेड होता है, थ्री तक चले जाता है। इतना ज़्यादा डी शील्डेड नहीं होता, अगरचे ये पूरा इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग ग्रुप है, लेकिन एक्चुअली ये वाला कार्बन है तो डायरेक्ट कार्बन से अटैच, नाइट्रोजन से अटैच नहीं है। अगर ये वाला कार्बन डायरेक्ट नाइट्रोजन से होता तो फिर थोड़ा सा ज़्यादा डी शील्डेड होता। अगर हम इसका भी स्पेक्ट्रम चेक कर लें CN का, तो देखें CN के साथ वाले जो प्रोटॉन है CH2 वाले हैं, CH2 वाले जो प्रोटॉन है उनके नेबरिंग में दो हैं, इसका मतलब ट्रिपलेट शो करेंगे ये वाले, और ये डी शील्डेड एरिया में चले गए हैं, टू पॉइंट ये तकरीबन थ्री के करीब है, जिसकी ये CN की वजह से है। ये वाले मिथाइल ग्रुप के नेबरिंग में दो प्रोटॉन है तो ये ट्रिपलेट शो करेगा, लेकिन ये शील्डेड एरिया में चले जाएगा। ये जो बी वाला प्रोटॉन है इसके नेबरिंग में दो और तीन पाँच है, पाँच का मतलब है ये सेक्सटेट शो करेगा, तो बी वाले प्रोटॉन देखें सेक्सटेट शो कर रहे हैं, और जो सी वाले हैं उनके दोनों तरफ दो दो हैं, दो दो का मतलब चार प्रोटॉन है, चार प्रोटॉन का मतलब है फाइव पीक्स शो होंगी, यानी ये हमारे पास क्विंटेट या पेंटेट शो करेगा, फाइव पीक्स आ जाएंगी। नेक्स्ट है हमारे पास एल्डिहाइड्स। एल्डिहाइड्स में जो प्रोमिनेंट पीक है वो एल्डिहाइड ग्रुप की है, वो नाइन से टेन पीपीएम पर चली जाती है। एक इसकी वजह मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी है, एक वजह तो अनिसोट्रोपी है, ये जो कार्बन ऑक्सीजन का पाई बॉन्ड है वो कार्बन ऑक्सीजन वाला pi bond magnetic anisotropy show करता है, जिसकी वजह से एल्डिहाइड वाला कार्बन काफी ज्यादा डीशील्डेड हो जाता है। नंबर टू पे ये जो C double bond O group है ये इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग ग्रुप भी है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की ज्यादा होने की वजह से ये और ज्यादा डीशील्ड करता है। तो यहाँ दो इफेक्ट इकट्ठे हो गए, एक तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग इफेक्ट और दूसरा मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी। साथ साथ जो एल्डिहाइड के साथ पहला कार्बन होगा अल्फा वाला हाइड्रोजन, ये सी एच वाला हाइड्रोजन, वो भी 2.1 से 2.4 ppm, वो भी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से, कार्बोनिल ग्रुप की वजह से डीशील्ड कर रहा होता है। थोड़ा सा यहाँ पर मैग्नेटिक अनिसोट्रोपिक इफेक्ट भी लगता है इस कार्बन पर, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता जितना एल्डिहाइड वाले कार्बन पे लगता है। अब कपलिंग कांस्टेंट देखें, ये जो एल्डिहाइड वाला कार्बन है और यहाँ कार्बन तक जो ये वाला कार्बन है, तो ये J three J three coupling बनती है वन टू थ्री हर्ट्स। ये जो कपलिंग है between Aldehydic hydrogen and alpha hydrogen, aldehyde वाला हाइड्रोजन और अल्फा हाइड्रोजन के दरमियान ये जो कपलिंग है ये इतनी प्रोमिनेंट नहीं है, ये बहुत स्मॉल जे थ्री कपलिंग बड़ी स्मॉल होती है एल्डिहाइड वाले कार्बन की। अगर हम एक स्पेक्ट्रम चेक कर लें तो ये हमारे पास आइसोब्यूटाइल एल्डिहाइड है। मिथाइल ग्रुप को देखें, मिथाइल ग्रुप तो शील्डेड एरिया में चले जाएंगे क्योंकि ये सैचुरेटेड कार्बन के साथ अटैच हैं। तो तीन, ये जो तीन हाइड्रोजन है उनके नेबरिंग में एक है, ये दोनों एक जैसे ग्रुप है मिथाइल मिथाइल, तो नेबरिंग में एक का मतलब है डबलेट शो करेंगे, तो ये शुरू में एक डबलेट आ जाएगी ये वाली, जिसको उसने एक्सपेंड करके भी दिखाया डबलेट को। फिर देखें बी वाला प्रोटॉन है, बी वाले प्रोटॉन के नेबरिंग में छह प्रोटॉन है, छह का मतलब है सात पीक्स आएंगी, ये हमारे पास आ जाएगी सेप्टेट, ये एक ही प्रोटॉन की सेप्टेट आ जाएगी ये वाली, उसने इसको ओपन करके जो है पीक को रिजॉल्व करके लिखा है। अब बच गया एल्डिहाइड वाला हाइड्रोजन, तो एल्डिहाइड वाला हाइड्रोजन सिंगलेट शो करेगा क्योंकि इसमें जे थ्री कपलिंग इतनी प्रोमिनेंट नहीं होती है, तो ये सिंगलेट देखें ये जाके हमारे पास आ जाएगी सी वाली पॉइंट एट टू, यानी एक प्रोटॉन की है, ये नाइन पॉइंट फाइव से भी ऊपर जा रही है, यानी नाइन पॉइंट फाइव टू टेन के दरमियान आ रही है। अगर आप इस पीक को भी थोड़ा सा एक्सपेंड करके देखेंगे तो आप देखेंगे ये थोड़ी सी स्प्लिट हो जाती है, दो पीक्स में स्प्लिट हो रही है। दो पीक्स में स्प्लिट होना इतनी रेजोल्यूशन के बाद अगर स्प्लिट होती है नजर आ रही है तो इसका मतलब है एल्डिहाइड वाला जो प्रोटॉन है ये इस बी के साथ कपल कर गया जे थ्री कपलिंग। अगरचे प्रोमिनेंट नहीं है, बाजार सिंगलेट ही लग रही है, लेकिन रेजोल्यूशन के बाद ये डबलेट में कन्वर्ट हो जाता है। क्यों? ये जो एल्डिहाइड वाला कार्बन है उसके नेबरिंग में एक कार्बन है, तो उसका मतलब है डबलेट में कन्वर्ट हो जाएगा अगर एल्डिहाइड वाला जो प्रोटॉन है वो जे थ्री कपलिंग शो करेगा, जो कि वीक कपलिंग है इन केस ऑफ एल्डिहाइड्स। अगर हम ketones को चेक करें तो ketones में कार्बोनिल कार्बन के साथ वाला जो हाइड्रोजन है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट है, वो कार्ब इस कार्बोनिल ग्रुप की इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग इफेक्ट की वजह से 2.4 ppm तक चले जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर थोड़ा सा मैग्नेटिक एनिसोट्रोपी भी होती है, अगरचे एल्डिहाइड वाले हाइड्रोजन की तरह ज़्यादा नहीं होती है। ये कीटोन का स्पेक्ट्रम है, इसमें ये मिथाइल ग्रुप देखें जो C I three C I three हैं, तो मिथाइल ग्रुप दोनों सैचुरेटेड कार्बन से अटैच हैं, इनके नेबरिंग में एक ही हाइड्रोजन है, तो देखें ये डबलेट आ जाएगी। ये वाला जो हाइड्रोजन है ये हमारे पास सी वाला हाइड्रोजन है, तो उसकी मल्टीप्लेट आएगी। ये मल्टीप्लेट और ये जो हमारे पास बी वाले प्रोटॉन है, ये बी वाले प्रोटॉन के नेबरिंग में देखें दो ये हैं और एक ये है, तीन है, तो ये क्वार्टेट आएगी। तो ये क्वार्टेट है जिसमें थोड़ी पीक्स बड़ी नजर आ रही हैं, लेकिन ये साथ वाली पीक भी उसके साथ ही आ, मिक्स हो रही है, मल्टीप्लेट शो हो, ऐसा लग रहा है जैसे मल्टीप्लेट है। अगरचे हम रिजॉल्व करेंगे हाई, अगर मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज़्यादा दे देंगे तो ये पीक भी रिजॉल्व हो जाएगी। अब हमारे पास ये मिथाइल ग्रुप वाले प्रोटॉन है डी वाले, चूंकि ये डायरेक्ट कार्बोनिल ग्रुप से अटैच है तो मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी की वजह से और फिर इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग इफेक्ट की वजह से डी शील्डेड एरिया में चले गए, ये टू के बाद में आ जाएंगे।
अब दूसरी तरफ सी एच टू वाले प्रोटॉन भी हैं, ये सी एच टू जो वाले जो प्रोटॉन है उनके नेबरिंग में दो हैं, इसका मतलब ट्रिपलेट शो करेंगे। ये मिथाइल ग्रुप से भी ज़्यादा डी शील्डेड हैं, देखें ये 2.5 के करीब चले गए हैं। वजह क्या है? क्योंकि ये सेकेंडरी कार्बन के हाइड्रोजन है, सेकेंडरी कार्बन के हाइड्रोजन प्राइमरी कार्बन के हाइड्रोजन से ज़्यादा डी शील्डेड होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, इनमें जो OH कार्बोक्सिलिक एसिड का जो OH है उस वाला प्रोटॉन हाईली डी शील्डेड होता है, इसमें डी शील्डिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा होता है ड्यू टू मैग्नेटिक एनिसोट्रोपी। और फिर दो इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, एक कार्बोनिल वाला और दूसरा ऑक्सीजन वाला, तो ये एल्डिहाइड से भी ज़्यादा डी शील्डेड हो गया। मैग्नेटिक एनिसोट्रोपी तो होगी साथ साथ इसके हमारे पास ये जो हमारे पास है H वो ऑक्सीजन के साथ अटैच है, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है। और जो कार्बोक्सिलिक ग्रुप के साथ अल्फा हाइड्रोजन होंगे वो थोड़े डी शील्डेड होंगे, उन पर इतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग इफेक्ट नहीं होगा। कार्बोक्सिलिक ग्रुप की जो पीक होती है, ये देखें, ये भी एक्सचेंजेबल प्रोटॉन है। कार्बोक्सिलिक ग्रुप का जो प्रोटॉन है वो एक्सचेंजेबल प्रोटॉन है, वो 10 के बाद आ रहा है, देखें यहाँ पर आ रहा है हमारे पास ऑलमोस्ट ये 12.5 पे। तो ये जो प्रोटॉन है चूंकि एक्सचेंज हो रहा होता है तो एक्सचेंज होने की वजह से इसका इफेक्ट वीक हो जाता है, तो इसकी वीक सी पीक आती है, इसका सिग्नल वीक हो जाता है क्योंकि रैपिड एक्सचेंज हो रहा है ये OH वाले ग्रुप पर। अगरचे दो है यहाँ पर OH ग्रुप, लेकिन ये सिंगुलर शो करेंगे, एक जैसे एक जैसा बिहेवियर शो करेंगे और साथ साथ रैपिड एक्सचेंज की वजह से इनकी जो पीक है वो इतनी प्रोमिनेंट नहीं आएगी। जितना एक्सचेंज ज़्यादा प्रोमिनेंट होता जाएगा, सोल्यूशन डिल्यूट हो जाएगा, वाटर ऐड कर देंगे या कोई एसिड ऐड कर देंगे, तो एक्सचेंज जितना प्रोमिनेंट होता जाएगा ये पीक उतनी ही वीक होती जाएगी। अब हमारे पास रह गए सी एच थ्री वाले प्रोटॉन, तो ये सी एच थ्री वाले प्रोटॉन चूंकि सैचुरेटेड कार्बन से अटैच हैं, इनके नेबरिंग में दो हैं तो ये ट्रिपलेट आ जाएगी। और फिर ये जो सी एच टू वाले हैं इनके नेबरिंग में एक तरफ तीन है और एक तरफ एक है, यानी टोटल चार है। अगर टोटल चार है नेबरिंग में तो फिर पेंटेट या क्विंटेट आएगी, ये वाली है फाइव पीक्स आ जाएंगी इसमें, वन टू थ्री फोर और फाइव पीक्स आ जाएंगी। अब हमारे पास ये एच वाला रह गया, ये सी एच वाला, ये एक प्रोटॉन है, एक प्रोटॉन के नेबरिंग में दो हैं, इस प्रोटॉन के नेबरिंग में दो हैं तो ट्रिपलेट आएगी। अब ये ट्रिपलेट काफी डी शील्डेड है, ये थ्री से भी ऊपर चली गई है। वजह क्या है थ्री से ऊपर जाने की? क्योंकि इसके दोनों तरफ C double bond O group लगे हुए हैं जो अपना electron withdrawing effect show करके इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींच लेते हैं, इस कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचने के बाद इस प्रोटॉन को डी शील्ड कर देते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास esters. तो esters में हमारे पास प्रोमिनेंट पीक्स आती हैं, वो वाले जो प्रोटॉन एक जो डायरेक्ट ऑक्सीजन के साथ अटैच है और दूसरा डायरेक्ट कार्बोनिल के साथ अटैच है। ऑक्सीजन वाला ज्यादा डी शील्डेड होगा क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, वो ज्यादा उसको डी शील्ड करेगा। और फिर यहाँ पर मैग्नेटिक जहाँ पाई बॉन्ड होता है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड या कार्बन ऑक्सीजन डबल बॉन्ड या नाइट्रोजन डबल बॉन्ड, वहां पर अनिसोट्रोपी भी आती है। ये वाला सी एच टू ग्रुप जो है ये भी दो वजूहात हैं इसके 2.5 तक जाने की, एक तो कार्बोनिल ग्रुप का इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग इफेक्ट और दूसरा मैग्नेटिक अनिसोट्रोपिक इफेक्ट।
यहाँ पर भी आप एक स्पेक्ट्रम देख लें, ये वाला जो प्रोटॉन है ये डायरेक्ट कार्बोनिल ग्रुप के साथ अटैच है, लेकिन इसके नेबरिंग में कोई प्रोटॉन नहीं है तो ये सिंगलेट शो करेगा। ये इस प्रोटॉन की सी की सिंगलेट आ गई है। नेक्स्ट हमारे पास ये जो प्रोटॉन है, ये हमारे पास प्रोटॉन ए वाले, इनके नेबरिंग में एक ही प्रोटॉन है तो ये डबलेट शो करेंगे क्योंकि सैचुरेटेड कार्बन के साथ अटैच हैं तो ये हमेशा point nine, point eight, point seven के करीब ही फॉल कर रहे होंगे, इनकी डबलेट आ गई। ये बी वाला जो प्रोटॉन है उसके नेबरिंग में काफ़ी ज़्यादा प्रोटॉन है, ये तीन और तीन छः तो ये ए वाले हैं और दो डी वाले भी हैं, आठ प्रोटॉन का मतलब है यहाँ पर नाइन पीक्स आएंगी तो ये यहाँ पर मल्टीप्लेट शो करेगा। और फिर ये जो सी एच टू है, सी एच टू है, इनके नेबरिंग में एक ही प्रोटॉन है, जिनके नेबरिंग में एक प्रोटॉन हो वो डबलेट शो करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा डीशील्डेड चले गया है। वजह क्या है, ये ऑक्सीजन के साथ डायरेक्ट अटैच है। कार्बोनिल वाला उतना डीशील्डेड नहीं है, वो देखें यहाँ पर टू के करीब पड़ा हुआ है, लेकिन ये वाला थ्री पॉइंट फाइव और फोर के करीब चले गया है। This is due to the greater electronegativity of the oxygen. इसके बाद हमारे पास अमाइड्स हैं। अमाइड्स में एक तो एन एच वाली पीक ही आएगी फाइव टू नाइन। ये पीक्स भी एक्सचेंजेबल प्रोटॉन्स होते हैं और इनको इफेक्ट करेगा टेम्परेचर भी, कंसंट्रेशन भी और सॉल्वेंट भी इफेक्ट कर रहा होता है। जितना रैपिड एक्सचेंज होता जाएगा उतनी इसकी भी पीक वीक होती जाएगी। फिर अमाइड ग्रुप के साथ जो अल्फा होता है, वो अमाइड ग्रुप जो होता है, अमाइड ग्रुप एक तो सी डबल बॉन्ड हुआ है, यहाँ पर मैग्नेटिक एनिसोट्रोपी भी हो सकती है, दूसरा इलेक्ट्रॉन विद ड्राइंग ग्रुप है तो ये 2.5 तक ले जाता है। लेकिन जो नाइट्रोजन के साथ कार्बन लगा है डायरेक्ट, उसके हाइड्रोजन है वो और ज्यादा डीशील्डेड होंगे, 2.9 तक चले गए। वजह क्या है, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ये उसको ज्यादा डीशील्ड करता है। ऑक्सीजन वाला, अगर ऑक्सीजन लगा हुआ है, ऑक्सीजन वाला कार्बन जो है, जो ऑक्सीजन के साथ वाला कार्बन है, उसकी इससे भी ज़्यादा डीशील्डिंग होती है क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन से भी ज़्यादा होती है। अगर हम इसका स्पेक्ट्रम देख लें एक अमाइड का, तो एन एच टू वाले प्रोटॉन ये देखें यहाँ पर शो हो रहे हैं हमारे पास दो छोटी छोटी हमारे पास सिंगलेट्स आ रही हैं इन प्रोटॉन्स की। तो ये चूंकि एक्सचेंजेबल प्रोटॉन है, दोनों ही एक्सचेंजेबल प्रोटॉन होने की वजह से इनकी जो पीक्स हैं थोड़ी सी ब्रॉड भी हो गई हैं। अगर आप सी आई थ्री को देखें, इसके नेबरिंग में दो है, ये तो ट्रिपलेट ही शो करेगा। ये वाला जो दरमियान में सी एच टू है, इसके एक तरफ दो प्रोटॉन है, दूसरी तरफ तीन प्रोटॉन है, फाइव है, फाइव का मतलब है सिक्स, यानी सेक्सटेट शो करेगा। ये बी वाली सेक्सटेट है और ये सी वाला जो प्रोटॉन है इसके नेबरिंग में दो प्रोटॉन है, अगर नेबरिंग में दो हैं तो ये ट्रिपलेट शो करेगा। ये वाले दोनों प्रोटॉन जो है नाइट्रोजन के, ये एक्सचेंजेबल प्रोटॉन है, बारी बारी एक्सचेंज हो रहे हैं तो दोनों लहदा लहदा यहाँ पर सिंगलेट्स शो करते रहेंगे। ये है dear students different classes of organic compounds, उनमें प्रोमिनेंट पीक्स, उनके शील्डिंग या डी शील्ड होने की वजह क्या है, मैग्नेटिक अनिसोट्रोपी है या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है या दूसरे इफेक्ट्स हैं, सॉल्वेंट है, हमारे पास टेम्परेचर है, कंसंट्रेशन है, तो डिफरेंट फैक्टर्स हमने देखे। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह ताला हम इनकी मुख्तलिफ ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्ट्रक्चर एलूसिडेट करने की कोशिश करेंगे। Thank you very much.